Feel me.
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मिसबा और आज मैं बना रही हूँ sweet corn chaat. Sweet corn chaat बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पानी बॉईल करने रख दिया है। पानी हमारा बॉईल हो चुका है और यहाँ पर मैंने फ्रेश मकई के दाने निकाल के रख लिए हैं। ये देखिए बिल्कुल फ्रेश है। ये आप मकई ले लें, छल्ली ले लें जिसे कहते हैं, उसके दाने आप छील लें और मैं डाल दूँगी इसके अंदर। अब मैं इसमें शामिल करूँगी 1 टेबलस्पून नमक और इसको कर लेंगे हम मिक्स। अब इसको 5 मिनट के लिए ढककर इसको पकाएंगे ताकि मकई के दाने हमारे सॉफ्ट हो जाएं। फिर मैं आपको 5 मिनट के बाद दिखाती हूँ। अब हम स्वीट कॉर्न चेक कर लेते हैं। ये देखें स्वीट कॉर्न हमारे अच्छे से पक चुकी हैं। ये देखिए दब भी रहे हैं। अब मैं इसको इस पानी से निकाल लूँगी। यहाँ मैंने एक पतीली ली है। अब मैं इसमें डालूंगी 2 टेबलस्पून बटर। बटर हमारा अच्छा सा मेल्ट हो जाए और ये जो मैंने कॉर्न अभी बॉईल किए हैं मकई के दाने, इसमें शामिल कर देंगे, मिक्स करेंगे। अब मैं इसको सिर्फ 2 मिनट के लिए फ्राई करूंगी इस बटर में। बटर मैंने इसलिए यूज़ किया कि जो हमारे कॉर्न है इसमें एक बटरी सा फ्लेवर आ जाता है और ये खाने में भी मज़े के लगते हैं। हम आँच को मीडियम लो पे रखेंगे। अब मैं इसमें शामिल करूंगी 3 टेबलस्पून खीरा, बारीक बारीक चॉप कर लें। 3 टेबलस्पून टमाटर जो मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर लिए, ये शामिल कर दूंगी। 3 टेबलस्पून प्याज जो मैंने चॉप कर लिए, ये भी शामिल कर दूंगी। और 1 टेबलस्पून ये चॉप की हुई ग्रीन चिली है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें शामिल करूंगी 1/4 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च।
हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून Chaat masala, क्वार्टर टी स्पून काली मिर्च powder, quarter teaspoon paprika powder. अब इन सबको करेंगे अच्छा सा मिक्स। फ्लेम को मैं कर दूंगी ऑफ और अब मैं इसमें शामिल करूंगी लेमन। ये लेमन का फ्रेश जूस है। अब मैं इसमें शामिल कर दूंगी ब्लैक ऑलिव्स 2 टेबलस्पून और 2 टेबलस्पून धनिया। अब इसको कर देंगे अच्छा सा मिक्स। अब इसको 1 मिनट के लिए मैं ढक के ऐसे रख दूंगी ताकि इसमें जो हमने मसाले और जो चीज़ें ऐड की हैं उसका फ्लेवर कॉर्न में आ जाए। तो मैं 1 मिनट के बाद इसको डिश आउट करती हूँ। अब 1 मिनट हो गया है। माशाल्लाह इतनी मज़े की खुशबू आ रही है ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, गर्मा गर्म Sweet Corn Chaat हमारी बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।